लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें आपने राजनितिक स्वार्थ के लिए राज का आहित करने वाली कॉंग्रेस की सोच का आज मैं एक और उदहन आपको देना चाहता हूँ 1947 में जब देश अजाद हुआ 1947 में भारत के टुकड़े हो गए माता को आजाद कराने के लिए ये भारत मा की भूजाएं काड़ दे गई और 1971 में बंगलादेश का निर्माड हुआ दोनों बार सबसे अधिक प्रभावित कौन हुए दोनों बार सबसे अधिक प्रभावित वो लोग हुए जो पाकिस्तान में बंगलादेश में अफगानिस्तान में अलपसंख्यक थे जिनका ध्यान रखने का सम्द्योता हुआ था ये अलपसंख्यक पाकिस्तान में अलपसंख्यक कौन है बंगलादेश में अलपसंख्यक कौन है अफगानिस्तान में अलपसंख्यक कौन है इन अलपसंख्यक कौन है और उनमें अधिकतार हिंदू थे शीक थे बौद थे जैन थे इसाई संप्रदाय के लोग थे पार्ची लोग थे ये लोग अनेकों पीडियों से वहां रह रहे थे वो कहीं और ते वहां जाकर नहीं बसे थे इन लोगों ने अलग देश की मांग भी नहीं किती उन पर तो ये फैसला सरफ 47 में थोपा गया था हिंदूओं में भी अधिकतर बलीद परिवारों के लोग थे जो विपाजन के बाद पाकिस्तान में रह गए थे और ये वो लोग थे जो वहां साप सफाई का काम करते थे जिनको पाकिस्तान के जमिनदारों ने वहां सेवा के लिए काम काज के लिए रखा था वहां जो दलीद बंचीद सोसित रह गए थे उनके साथ अमानिविय वरताव हुआ उनके मंदिरों पर कबजा किये गए गुरुद्वारा हो चर्च हो हर्च तिर्च छेतर हर्च सर्जा केंदर संकट में आ गया घर तो उनके पास क्या थे जोपड़ियों में जिनकी गुजारे से उन पर भी कबजा कर लिया बहु बेटियों के साथ दिन दहड़े अत्याचार हुए यही स्थिती वहां रहने वाले सिख परिवारों के हुई ऐसे लाखों साथी पाकिस्तान बंगलादेश और अभ्यानिस्तान से भारत आए दस्षकों से वो भारत के अलग-अलग सानों पर रह रहे हैं अन्य दिक्रुत रूप से रहाए जाते हैं उनको राज रिति के लिए उप्योग तो किया गया लेकिन उनको नागरिक्ता को लेकर सिर्फ बादे मिले और आप अख़बार निकाल दीजिए हर तुनाओं के पहले कॉंग्रेस के किसीने किसी नेता ने कॉंग्रेस के किसीने किसी काई ने ये बयान दिया है पुराने अख़बार निकाल देना उन्होंने वादे किये हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो बंगलादेश पाकिस्तान से आये हुए जो विस्थापित है उनको हम नागरिक अधिकार देंगे हिंदू को देंगे शिक को देंगे ऐसा भी कहा है लेकिन कल आपने देखा फिर पलट गए भाईयों बहनों जिस गरीबी गंदगी और उपेक्चा की स्थिती में ये हमारे भाई बहन पाकिस्तान में थे कॉंग्रेस की सरकारों ने यहां भी उनके साथ बही बरताव किया भाईयों बैनों दस साल पहले जब अफगानिस्तान में तालिबान के हमले बड़े तो दर्जन और इसाई परिवार भी किसी तरह अपने जान बचा कर भारत आये थे भारत इसलिए आये थे क्योंग उनके भी पुर्खे इसी दर्थी से जुड़े हुए थे लेकिन इन लोगों का भारत में आने के बाद कॉंग्रेस की सरकार ने साथ नहीं दिया ऐसे इसाई परिवार आज भी बहुती दैनीय स्थिती में जिन्दगी गुजार रहे साथियों आज जब ऐसे लाखों गरीब प्रताणित बंचित शोचित दलीग परिवार शिक परिवार इसाई परिवार उनको भाजबाने अपने बादे के अनुसार नागरिक्ता देने का कानून बनाया तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसका भी विरोद कर रहे हैं आप पुझे बताईए भाईयों बैनों उनको न्याय मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए उनको भारत में सरन मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए उनको अधिकार मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए भाइयों बैनों, आपने अब कॉंग्रेस को भली भाती पहचान लिया। कॉंग्रेस सिर्प और सिरफ कॉंग्रेस और उसके सयोंगों की स्वार्थनिती हैं, वोट बेंग की चिंता है। इनको पता है कि दलीतो, वंतितो, पिछडो, आदिवासियों ने इनको ठुकरा दिया है। इसलिए एक वोट बेंग इनको अपना आखरी सहारा दिख रहा है। इसके लिए वो इस देश को करोड़ मुस्लिम साथियों से भी चल कर रहे हैं। उनको जूट बोल रहा है। साथ योई जो नागरिक्ता के कानून में संसोदन हुआ है। इसका भारत के नागरिक जो हमारे मुसलमान भाई है। इस कानुन से इस देश का हिंदू है मुसलमान है इसाई है पार्सी है बहुत है जैन है जो पहले से भारत का नागरीख है उनको इससे कोई लेना देना ही नहीं है उन पर इसका कोई प्रभाव नहीं है लेकिन जुट बोले जा रहे हैं भाईयो बैने इसी तरह कि राजनिती के लिए ही कॉंग्रेस और उसके साथ ही नौर्ट इस्ट में भी आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि वहां प्रम फेलाएं जा रहा है कि बंगला देश से बड़ी संग्या में लोग आ जाएंगे जब ये कानून पहले से ही भारत आ चुके सरनाथियों की नागिरिक्ता के लिए 31 दिसंबर 2014 तक जो बारत आएं उन सरनाथि को ही इस ववस्ता का सुरस्वा में रखा गया है इतना ही नहीं नौर्ट इसके करीब करीब सभी राज्य इस कानून के दाएरे से बहार है लेकिन फिर भी कॉंग्रेस और उसके सहयोगी दल जिनकी राजनिती गुस पेच्छों के समर्थन से चलती है वो वहां ब्रह्म फ्रलाने का प्रयास कर रहे है